दुनिया के सबसे अमीर इंसान, जैब बैजस के बारे में तो आप सबी जानते ही होंगे, जिनके पास तकरीबन 177 बिलियन डॉलर की समपत्ती है, ये तो हो गई अभी की बात, लेकिन आपके मन में कभी न कभी ये भी खयाल आता होगा, कि पुराने जमाने में राजा महराज के टाइम पर, मतलब कि इतिहास का सबसे अमीर आजमी कौन रहा होगा, और इसके पास कित्ती समपत्ती रही होगी, आज मैं आपको इस वीडियो में इसी के बारे में बताऊंगा, तो चलिए जानते हैं, माना जाता है कि मनसा मूसा ही इतिहास का सबसे अमीर इंसान था, इस इससे पहले कि हम जाने मनसा मूसा के पास इतिह समपत्ती आई कहां से, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर मनसा मूसा था कोई, एफरिका के रहने वाले इस मनसा मूसा का जन 1280 में, एफरिका के सबसे बड़े एमपायर माली समराज्य के कीटा राजमंस में हुआ था, त 25 सालों में इसने बेसुमर दोलत कमाया और लुटाया जिसका सही-सही अंदाज लगा पाना तो मुस्किन है मुसा ने ये सारी दोलत लमक और सोने के कारवार से कमाया था क्योंकि उस समय माली में नमक और सोने के बड़ी मातरा में बंडार मौजूद थे माना जाता है कि उस समय माली में ही सबसे जादा सोने का उतपादन होता था यहाँ सालाना लगबग हजार किलो सोने का उतपादन होता था वो भी उस समय जब दुनिया भर में सोने की मांग पीक पर थी वैसे तो मूसा इतنا अमीर आध्मी था लेकिन लोगों को उसकी अमीरी के बारे में थोड़ी पता था उसकी अमीरी के चट चर्चे लोगों में तब प्हेले जब वो एक बर मक्का की यात्रा पर जा रहा था उसकी इस यात्रा में सेना वैपारी करमचारी गुलाम सहित लगबग 60,000 लोग सामिल थे ये यात्रा सहारा रेगिस्तान इजिप्ट से होकर मक्का तक की थी इस यात्रा में असी उट ऐसी भी थे जिनकी पीट पर लगबग 136 किलो सोना लदा हुआ था जिसे उसने रास्ते में आने वाले गरीबों और बिखारियों में बाट दिया था मुसा जब इजिप्ट के काईरा सहर उंचा तो वहां उसने गरीबों और बिखारियों में इतना सोना बाटा की वहां भारी मातरा में महेंगाई बढ़ गई जिससे मुसा के चर्चे पूरे इजिप्ट में फैल गए थे और उसे दूर दूर से लोग देखने आने लगे थे पूरे यूरोप के लोग भी उसे देखने आने लगे थे मुसा की बातसाहत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि जब वो मक्का की यातरा पर जा रहा था तो उसने कई जगह और मकानों को यूई खरिद लिया था ताकि जब कोई मक्का की यातरा पर आया तो उसे किसी बात की दिक्कत ना हो मुसा अपने आपको एक सच्चा मुसल्मान मानता था जब वो मक्का से वापिस आया तो उसने माली में कई भावनों, स्कूलों और महजिदों का निर्मान कराया था जिसमें से कुछ अभी भी मौजूद है मक्का से वापसी के बाद वो अब पूरी दुनिया में फेमस हो चुका था उसे दूर दूर से लोग देखने आने लगे थे जिसके कुछ सालों बाद 1337 में मुसा के मृत्यों हो गई जिसके बाद उसका बेटा साशक बना लेकिन उसका साशनकाल ज्यादा सालों तक टिक नहीं पाया और सो सालों के अंदर ही पूरे कीटा राजबंस का नामोरिशान मिट गया आपको क्या लगता है कि अगर मुसा जिन्दा होता तो क्या वो दुनिया का सबसे अमीर इंसान होता कमेंट करके जिरूर बताईएगा अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें